Hello everyone, welcome to Umang tutorials. दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम हिमालय के बारे में समझेंगे। हिमालय की उत्पत्ति कैसी हुई थी, इसकी विशेषताएं क्या हैं, इसकी लंबाइयां कैसी हैं, इसका विभाजन किस प्रकार से किया जा, जा सकता है। साथ ही हम जानेंगे कि कोबर का भूसन्नति का जो सिद्धांत है वह क्या होता है। इसके अलावा हैरी हैस का प्लेट विवर्तनिकी या Plate Tectonics Theory वो क्या होती है, इन सब के बारे में हम लोग ब्रीफली समझेंगे। साथ ही हम हिमालय को नदियों के आधार पर विभाजित करेंगे। सिंधु नदी से लेकर सतलज नदी के बीच के हिमालय किस नाम से जाना जाता है, सतलज से लेकर काली के बीच के हिमालय को किस नाम से जाना जाता है। इस प्रकार से अलग अलग नदियों के बीच से जो हिमालय का वर्गीकरण हुआ था सिडनी बुरार्ड के द्वारा जो किया गया था उसको समझेंगे। और साथ में जानेंगे कि हिमालय का जो प्रादेशिक विभाजन भू आकृति के आधार पर जो विभाजन किया गया है, जैसे काराकोरम श्रेणी है, जास्कर श्रेणी है, लद्दाख श्रेणी है, पीर पंजाल श्रेणी, धौलाधार श्रेणी, वृहद हिमालय, शिवालिक, तो ये सब इनका वर्गीकरण कैसे किया जाता है, इन सब के बारे में हम लोग समझेंगे। तो चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। हिमालय हिमालय संस्कृत के दो शब्द हिम तथा आलय से मिलकर बना है। हिम का अर्थ होता है बर्फ और आलय का अर्थ होता है घर, अर्थात हिमालय का अर्थ क्या होगा? बर्फ का घर या बर्फ का निवास स्थान। अंटार्कटिका और आर्कटिक के बाद हिमालय पूरी दुनिया में बर्फ का तीसरा सबसे बड़ा भंडार है। पूरी रेंज में लगभग पंद्रह हजार ग्लेशियर स्थित हैं। सियाचिन ग्लेशियर, जिसकी लंबाई बहत्तर किलोमीटर है, यह हिमालय में स्थित है और ध्रुवों के बाहर सबसे बड़ा ग्लेशियर है। हिमालय एशिया में एक पर्वत श्रृंखला है जो भारतीय उपमहाद्वीप को तिब्बत के पठार से अलग करती है। कभी-कभी हिमालय को हिमाचल, हिमाद्री या हिमावत भी कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है अनंत हिमपात। दुनिया की जितनी भी लंबी लंबी पर्वत श्रृंखलाएं हैं उनका विस्तार उत्तर से दक्षिण की ओर है। फॉर एग्जाम्पल, जो एंडीज पर्वत है, जो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है एंडीज पर्वत, इसका विस्तार भी देख पा रहे होंगे आप, उत्तर से दक्षिण है। इसके अलावा राकी पर्वत, इसका विस्तार भी कहाँ है? उत्तर से दक्षिण की ओर है। ये बहुत लंबे लंबे पर्वत श्रृंखलाएं हैं, बहुत कई सौ किलोमीटर में फैली हुई हैं। तो एंडीज पर्वत, राकीज पर्वत, उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया का आपका ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, इसके अलावा यूरोप और एशिया के बीच में जो यूरेशिया वाला जो पोर्शन है वहाँ क्या है, यूराल पर्वत है। तो ये सब जितने भी पर्वत हैं इन सब का विस्तार कैसा है, उत्तर से दक्षिण की ओर है। लेकिन अगर हम लोग बात करें हिमालय पर्वत की, तो हिमालय पर्वत का विस्तार पूर्व से पश्चिम है। तो इसमें जो पहला फैक्ट बनता है वो क्या बनता है, यह पूर्व से पश्चिम वाली दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। जितनी लंबी लंबी पर्वत श्रेणियां हैं, एंडीज पर्वत ले लीजिए, राकी पर्वत, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज या फिर यूराल पर्वत, ये सब उत्तर से दक्षिण की सब लंबी पर्वत श्रेणियां हैं। लेकिन अगर बात करें पूर्व से पश्चिम में दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी, तो वो कौन सी है, हिमालय पर्वत। यह पूर्व से पश्चिम में सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। इसकी पूर्व से पश्चिम की जो कुल लंबाई है वह कितनी है, 2400 किलोमीटर। यह भारत में हम लोग इसके लिए स्टडी पर्पज से पढ़ते हैं। अगर कुल देखा जाए इसका हिमालय का विस्तार तो 2900 किलोमीटर है, जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चाइना इधर फैला हुआ है, वो लंबा और बढ़ता है। लेकिन हमको कितना याद रखना है, 2400 किलोमीटर। यह 2400 किलोमीटर लंबा है। यह नवीनतम मोड़दार वलित पर्वत है जिसका निर्माण सिनोजोइक महाकल्प में हुआ है। महाकल्प क्या होते हैं अगर आप नहीं जानते तो इससे पहले वाले लेक्चर में मैं महाकल्प के बारे में बताया था, आप वहां जाकर देख सकते हैं। यह पश्चिम में लद्दाख के नंगा पर्वत से लेकर पूर्व में तिब्बत के नामचा बारवा पर्वत तक फैला हुआ है। इसकी जो आकृति है वो अर्धचंद्राकार आकृति है। हिमालय पर्वत अभी भी निर्माणाधीन है, अर्थात इसका निर्माण अभी भी सतत रूप से हो ही रहा है। इसकी चौड़ाई पूर्व की अपेक्षा पश्चिम में अधिक है। पूर्व में देखिए आप सकरा लग रहा है और पश्चिम में क्या है, यह चौड़ा है। पूर्व में लगभग इसकी चौड़ाई 140 से 150 किलोमीटर है और पश्चिम में यह 500 किलोमीटर तक चौड़ा है, जिसके कारण पश्चिम की अपेक्षा पूर्व में दबाव बल का अधिक होना है। जो पूर्व में दो प्लेटें टकराई थी, इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट, पूर्व का जो दबाव बल था वो क्या था, ज्यादा था, उसके कारण वो क्या हो गई, सकरी हो गई। लेकिन सकरी होने के साथ साथ क्या हो गई, बहुत ऊंची। तो आप देखेंगे जो हिमालय पर्वत श्रृंखला है उसकी जो ऊंची ऊंची चोटियां हैं वो आपको किस साइड मिलेंगी, पूर्व साइड मिलेंगी। नेपाल हिमालय में मिलेगा। इसका क्षेत्रफल लगभग 5 लाख वर्ग किलोमीटर है। जो हिमालय पर्वत है उसका क्षेत्रफल कितना है, 5 लाख वर्ग किलोमीटर। हिमालय पर्वत अपने दोनों सिरों पर दक्षिण की ओर मुड़ा है। पाकिस्तान में यह सुलेमान पर्वत तथा अफगानिस्तान में हिंदू कुश पर्वत के नाम से जाना जाता है। और साथ ही जो म्यांमार है, म्यांमार में इसे अराकान योमन पर्वत के नाम से जानते हैं। इसके अलावा यह पूर्वोत्तर की जो भारत है, पूर्वोत्तर भारत के जो राज्य हैं वहाँ भी फैला हुआ है। उसमें इसको अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे मिजोरम में इसको मिजो पहाड़ी बोला जाता है, मणिपुर में मणि पहाड़ी, नागालैंड में नागा पहाड़ी और अरुणाचल प्रदेश में पटकोई बूम। ये हिमालय पर्वत के ही नाम है, उन, उसका विस्तार है।
ये वाला पोर्शन तिब्बत का पठार कहलाता है, इसको हम लोग आगे समझेंगे। ये समुद्र तल है जिसकी ऊंचाई कितनी रहती है, 0 मीटर। यहीं से हम लोग किसी भी पर्वत, पठार या फिर मैदान की ऊंचाई मेज़र करते हैं, नापते हैं। तो समुद्र तल से इसकी जो एवरेज ऊंचाई है वो कितनी है, 6000 मीटर। अभी हम लोगों ने देखा था इसके बारे में, 6000 मीटर क्या है, हिमालय पर्वत की एवरेज ऊंचाई है, उसकी चोटियों की। हिमालय पर्वत श्रृंखला की औसत ऊंचाई 6000 मीटर है। अब बात करते हैं हिमालय की उत्पत्ति। हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई? तो हिमालय की उत्पत्ति की व्याख्या दो सिद्धांतों से की जा सकती है। पहला सिद्धांत होता है कोबर का भूसन्नति सिद्धांत, Geosyncline Theory, और दूसरा होता है हैरी हैस का प्लेट विवर्तनिकी का सिद्धांत, जिसको Plate Tectonics Theory भी कहा जाता है। इन दोनों के माध्यम से हिमालय की उत्पत्ति की व्याख्या की जा सकती है। तो सबसे पहले समझते हैं कोबर का भूसन्नति का सिद्धांत क्या होता है या Geosyncline Theory क्या होती है। तो देखिए, इसमें जो भूसन्नति है सबसे पहले उसको समझते हैं। भूसन्नति पृथ्वी के भूपटल पर पाई जाने वाली लंबी सकरी गर्त होती है। सामान्यतः यह महाद्वीपों के तटीय क्षेत्र में उत्पन्न होती रहती है। इसमें दोनों ओर महाद्वीपों से अपरदित पदार्थों का निक्षेपण होता है, जिससे धसान की क्रिया घट घटित होती है और वलित पर्वतों की उत्पत्ति होती है। यह सिद्धांत किसने दिया था? कोबर ने दिया था। इसको हम लोग एनिमेशन के माध्यम से समझते हैं भूसन्नति के सिद्धांत को। कुछ इस प्रकार से वलित पर्वतों का निर्माण होता है। ये वाला हिस्सा भारतीय प्लेट था, जो ये वाला प्लेट है ये क्या है, भारतीय प्लेट, इंडियन प्लेट, और ये वाला हिस्सा है यूरेशियन प्लेट। यूरोप और एशिया का जो कंबाइंड प्लेट था उसको यूरेशियन प्लेट कहा जाता है। इसको प्लेट टेक्टोनिक में हम लोग देख चुके हैं, अलग-अलग प्लेट कैसे टूटे थे। और ये जो बीच वाला हिस्सा है इसको कहा जाता है टेथिस सागर। ये वाला जो पोर्शन है ये क्या है आपका, टेथिस सागर। यहाँ जल भरा हुआ था। हम लोग जो पेंजिया वाला कॉन्सेप्ट देखे थे उसमें जान रहे थे टेथिस सागर कौन सा है, ये वाला है। ये क्या है आपका, यूरेशियन प्लेट, ये यूरेशियन प्लेट था। और इस साइड क्या है, ये आपका इंडियन प्लेट, यूरेशियन प्लेट, ये इंडियन प्लेट और ये यूरेशियन प्लेट। ये प्लेट क्या है, प्लेट टेक्टोनिक के कारण ये प्लेट धीरे धीरे खिसक के आई इधर से। इसका डायरेक्शन क्या था, उत्तर की ओर ये प्रवाहित हो रही है। अभी भी इंडियन प्लेट क्या है, उत्तर की ओर प्रवाहित हो रही है। और यहाँ पे ये जो बीच में ये सागर है इसको कहा जाता है टेथिस सागर।
अब क्या हुआ, जो इंडियन प्लेट थी और यूरेशियन प्लेट थी, यहाँ पे बहुत सारी नदियाँ थीं, अलग अलग नदियाँ अपने साथ क्या बहा कर लाई, अपने साथ बालू या अपने साथ मिट्टी, धीरे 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 ये बहा कर लाने लगी और इन सबको कहाँ छोड़ने लगी, इस टेथिस सागर में। धीरे धीरे क्या हुआ, इस टेथिस सागर में इनका जो मलबा था, नदियों के द्वारा जो बहा कर लाया गया अपशिष्ट पदार्थ था, वो धीरे धीरे इसमें भरता गया, भरता गया। लाखों करोड़ों वर्ष बीत गए, कई लाख वर्ष बाद ये धीरे धीरे भरता गया और उसके कारण क्या हुआ, यहाँ पे मिट्टी का जो जलोढ़ मृदा रहती है, जो डेल्टाई डेल्टाई टाइप क्षेत्र यहाँ बनना चालू हुआ। यहाँ मिट्टी आएगी, यहाँ भरता जाएगा, भरते जाएगा, इस टाइप से ये भरते गई और जलोढ़ मृदा यहाँ जमते गया। धीरे धीरे क्या होगा कि कई लाखों वर्षों में ये क्या होगा, मिट्टी से ये पूरी तरह से भर जाएगी। और चूंकि ये प्लेट क्या है, ऊपर की ओर अग्रसर है इंडियन प्लेट, तो ये मिट्टी जब यहाँ पे भरी हुई है और ये ऊपर की ओर बढ़ने का प्रयास करेगी तो ये मिट्टी को क्या करेगी, ऊपर ढकेलेगी। और ये मिट्टी याद रखिएगा लाखों वर्ष की बात है, तो यहाँ पे तापमान और दबाव दोनों के कारण इसका जो नीचे वाला परत होगा, हम लोग देखें अगर यहाँ पे मिट्टी भरते जा रहा है तो यहाँ पे ये दबाव के कारण क्या होगा, दबाव के कारण नीचे वाला जो परत है वो चट्टान के रूप में परिवर्तित हो जाएगा। ठीक है, तो उसी चीज़ को समझ रहे हैं। यहाँ से भारतीय प्लेट से नदियों के द्वारा बहुत सारी जो नदियां हैं उनके द्वारा अलग मिट्टियाँ बहा कर ला, लाई गई, यहाँ से भी अपशिष्ट पदार्थ आया और वो नीचे में ये देखिए आप यहाँ पे जमा होना स्टार्ट हो गया। जो टेथिस सागर था उसकी तलहटी में धीरे से क्या होगा, कुछ सालों बाद जमाव है ये और बढ़ते जाएगा और उसके कारण यहाँ पे क्या हो गया, देखिए आप देख पा रहे होंगे ये जमाव बढ़ गया। तो यहाँ जमाव बढ़ रहा है, जो अपशिष्ट पदार्थ है, मिट्टी है या बालू है, तो उसके कारण क्या होगा, इसकी आकृति पहले कुछ इस प्रकार थी, लेकिन यहाँ मिट्टी और बालू के दबाव के कारण भरते जा रहा है तो ये और नीचे धंसते जा रहा है, ये इसका धसाव हो रहा है। और याद रखिएगा ये प्लेट इस साइड मूवमेंट कर रही है उत्तर की ओर और ये प्लेट इस साइड, तो यहाँ इन दोनों का संपीड़न बल भी है, यहाँ अलग से टेंशन है और नीचे क्या है, दबाव अलग से है। ठीक है, तो उसके कारण क्या हुआ, ये और गहरी हो गई, और गहरी हो गई तो और स्पेस मिल गया इसको, इसमें और अपशिष्ट पदार्थ जम, जमा होना स्टार्ट हो गया। आप देख पा रहे होंगे टेथिस सागर ये वाला पोर्शन है, कितना बचा हुआ, थोड़ा सा बचा हुआ है, बाकी में पूरा क्या भर गया ना, आप अपशिष्ट पदार्थ भर चुके ना। इंडियन प्लेट अभी भी उत्तर की ओर अग्रसर है और इधर से इसका दबाव है यूरेशियन प्लेट का, तो ये नीचे धंसती जा रही है। एक कंडीशन फिर ऐसा आएगा कि ये प्लेट धंसने के कारण यहाँ पे ये जो है ये अपशिष्ट पदार्थ पूरी तरह से भर गया ना, और ये प्लेट क्या हो रहे हैं, आगे की ओर नॉर्थ डायरेक्शन में अभी भी क्या है, अग्रसर है, और ये इसका दबाव है। तो इन दोनों के दबाव के कारण साइड साइड में क्या हो रहा है, फोल्डिंग बनना स्टार्ट हो रहा है। यहाँ आप देख पा रहे होंगे मोड़ वलन स्टार्ट हो चुका है। लेकिन जो कोबर भू, का भूसन्नति सिद्धांत वो कहता है जब प्लेट, दो प्लेटें टकराई, भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट, और जो बीच का टेथिस सागर यहाँ पे मौजूद था, वो टेथिस सागर जिसमें मवाद जमा हुआ, अवशिष्ट पदार्थ जमा हुए, वह पूरी तरह से ऊपर उठ गया और कॉर्नर जो थे, जो साइड साइड थे, उसमें क्या बन गए, फोल्डिंग बन गए। बीच में फोल्डिंग बनने का क्रिया नहीं हुआ, मोड़ बीच में पैदा नहीं हुआ, बीच में क्या बना, सिर्फ उभार आ गया। तो हम लोग देखते हैं तो ये वाला जो पोर्शन है इसको हम लोग जानते हैं किस नाम से, कुनलुन पर्वत के नाम से, जो चीन में है, और ये वाला तिब्बत का पठार, और ये वाला हिस्सा क्या है, हिमालय पर्वत। तिब्बत का पठार कौन सा है, ये वाला हिस्सा क्या है, तिब्बत का पठार है, जिसको विश्व का छत भी कहा जाता है, संसार का छत, सबसे ऊंचा पठार माना जाता है, जिसकी ऊंचाई लगभग 5000 मीटर के आसपास है। ठीक है, हिमालय पर्वत की जो सर्वोच्च चोटी है उसकी ऊंचाई कितनी है, 8848 मीटर। यहाँ तक क्लियर है। अब बात करते हैं Plate Tectonics Theory या प्लेट विवर्तनिकी का सिद्धांत। इसको वैगनर का महाद्वीपीय विस्थापन, जिसको कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी कहा जाता है, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी का ही क्या है, विकास है, इसका अपग्रेडेड वर्जन है। इस थ्योरी का जो प्रतिपादन है उन्नीस सौ बासठ में, 1962 में किसने किया था, हैरी हैस। ठीक है, तो याद रखिएगा, नाम भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। तो हैरी हैस इसके प्रतिपादक थे। और वैगनर का याद रखिएगा, वैगनर किसके प्रतिपादक हैं, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी अर्थात महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत। लेकिन Plate Tectonics Theory के प्रतिपादक कौन है, हैरी हैस हैं। ठीक है, और जो Plate Tectonics Theory है इसकी वैज्ञानिक व्याख्या का जो श्रेय है वो मॉर्गन को दिया जाता है। अब इस सिद्धांत में क्या हुआ था, Plate Tectonics Theory का सिद्धांत क्या कहता है कि इस सिद्धांत के अनुसार पृथ्वी की भूपर्पट्टी पर अनेक छोटी बड़ी प्लेटें विभक्त है। जो पृथ्वी है, हम लोग देखे थे पेंजिया वाला कॉन्सेप्ट, पहले पेंजिया क्या था, एक टोटल ये पेंजिया था और इसको बोला जाता था पैंथालासा। पेंजिया फिर दो भागों में टूट गया, इसको बोला गया अंगारा लैंड, इसको बोला गया गोंडवाना लैंड। अंगारा लैंड अगर हम लोग देखें तो अंगारा लैंड फिर अलग-अलग भागों में टूटना चालू हो गया और गोंडवाना लैंड भी अलग-अलग भागों में टूटना चालू हुआ। तो इसमें से जो ये वाला पोर्शन था, ये वाला यूरेशियन प्लेट और ये इंडियन प्लेट, इन दोनों के बीच में क्या होगा, टकराहट होगी और ये प्लेट एक दूसरे से क्या हो रहे हैं, खिसकते जा रहे हैं। ये प्लेटें 100 किलोमीटर की मोटाई वाली स्थल मंडल या लिथोस्फीयर में निर्मित है। इसको एक वीडियो के माध्यम से हम लोग समझते हैं।
अब यहाँ पे आप देख समझ पा रहे होंगे ये वाला जो हिस्सा है क्यूनलुन पर्वत, हम लोग अभी Plate Tectonics Theory देख डाले और कोबर का भूसन्नति का सिद्धांत, उसके हिसाब से ये कौन सा पर्वत है, कुनलुन पर्वत है, और ये तिब्बत का पठार, और ये वाला हिस्सा हिमालय पर्वत। ये कुनलुन पर्वत, तिब्बत का पठार और हिमालय पर्वत। तो ये वाला हिस्सा क्या कहलाएगा, ये वाला जो हिस्सा है ये है आपका उत्तर भारत का मैदान। अब मैं जो चीज़ आपको अभी बोला उसी को हम लोग मैप के माध्यम से समझते हैं कि इसकी स्थिति कैसी है, कहाँ कहाँ कौन सा चीज़ है। तो सबसे पहले जानते हैं हिमालय पर्वत कहाँ है मैप में। तो ये वाला जो आपका पोर्शन आप देख पा रहे होंगे, ये हाईलाइटेड पोर्शन क्या है, हिमालय पर्वत है। ये हिमालय पर्वत है जो यहाँ आपका नंगा पर्वत से लेकर कहाँ नामचा बारवा तक फैला हुआ है भारत में, कुछ इस प्रकार से अर्धचंद्राकार। अब बात करते हैं तिब्बत का पठार, जो जिसे विश्व का छत भी कहा जाता है। तो ये हिमालय पर्वत के ये वाला हिस्सा हिमालय पर्वत था, इसके उत्तर में है ये क्या, तिब्बत का पठार, ये वाला हिस्सा जिसकी ऊंचाई कितनी है, लगभग 5000 मीटर। समुद्र तल से तिब्बत के पठार की ऊंचाई 5000 मीटर के आसपास है। अब बात करते हैं किसकी, पामीर की गांठ। पामीर की गांठ या पामीर नॉट, यहीं से बहुत सारी पर्वत श्रृंखलाएं निकली हैं। जैसे ये हिमा, हिमालय पर्वत हो गया, ये सुलेमान पर्वत, ये हिंदुकुश पर्वत, ये क्यूनलुन पर्वत, इस टाइप से बहुत सारी पर्वत श्रृंखलाएं हैं, छोटी बड़ी पर्वत श्रृंखलाएं पामीर की गांठ से निकली हुई हैं। ये गांठ के समान है, इसके कारण इसको पामीर की गांठ कहा जाता है। और लास्ट में जानते हैं आपका क्या, कुनलुन पर्वत, जो चाइना में है, तिब्बत के पठार के उत्तर में। इसको हम लोग अभी समझे थे कौन कौन सा किसका निर्माण कैसे हुआ, इन सब का निर्माण का हम लोगों ने समझा। तो आप जानिए कौन सी किसकी स्थिति कैसी है, कहाँ पे कौन कौन से पर्वत स्थित हैं। अब बात करते हैं नदियों के आधार पर हिमालय का वर्गीकरण। तो नदियों के आधार पर जो हिमालय का वर्गीकरण है, ये कॉन्सेप्ट लाया था सिडनी गेराल्ड बुराड। इनका पूरा नाम क्या है? सिडनी गेराल्ड बुराड। इन्होंने नदियों के आधार पर हिमालय का वर्गीकरण किया। और याद रखिएगा ये क्या थे? ब्रिटिश ब्रिटिश आर्मी ऑफिसर थे, जिन्होंने सर्वेयर जनरल ऑफ india की ड्यूटी निभाई थी। ठीक है, मेजर रोल था इनका। तो याद रखिएगा नदियों के आधार पर हिमालय का वर्गीकरण किसने किया था? सिडनी गेराल्ड बुराड ने किया था। सिडनी बुराड के नाम से ही जाना जाता है। ब्रिटिश ऑफिसर थे, इंग्लैंड के थे। और ये क्या थे? भारत में सर्वेयर जनरल ऑफ india के पोस्ट में तैनात थे। इनके आधार पर हिमालय को चार भागों में बांटा गया है: पंजाब हिमालय, कुमाऊं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय। कुल कौन कौन से हिमालय हैं? पंजाब हिमालय, कुमाऊं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय। तो एक एक को समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पंजाब हिमालय। जो पंजाब हिमालय है यह आपका सिंधु नदी से लेकर, जो सिंधु नदी का मुहाना है यहाँ सिंधु नदी से लेकर कहाँ, सतलज नदी, इन दोनों के बीच का जो क्षेत्र है इसी को क्या कहा जाता है? पंजाब हिमालय। यह सिंधु एवं सतलज नदियों के बीच विस्तृत है। इस हिमालय का विस्तार कश्मीर, जो आपका कश्मीर वाला हिस्सा है, ये लद्दाख और साथ ही हिमाचल प्रदेश, इन तीनों राज्य कश्मीर, लद्दाख और हिमाचल प्रदेश, इन तीनों राज्यों में स्थित है। ठीक है, इसकी जो श्रेणियां हैं इसमें जास्कर श्रेणी, लद्दाख श्रेणी, काराकोरम श्रेणी, पीर पंजाल श्रेणी और धौलाधार श्रेणी। हम लोग अलग अलग श्रेणियों को देखेंगे। काराकोरम श्रेणी है, लद्दाख श्रेणी है, जास्कर है, पीर पंजाल है, धौलाधार है। तो ये सब श्रेणियां किसके अंतर्गत आती हैं? पंजाब हिमालय के अंतर्गत। यहाँ तक क्लियर है। इस हिमालय में कांगड़ा, लाहौल एवं स्पीति की घाटियां हैं। जो घाटी होती है, कौन कौन सी घाटी है यहाँ? कांगड़ा, लाहौल तथा स्पीति की घाटी। जबकि राकसताल और मानसरोवर झील भी हैं। यहाँ पर पीर पंजाल, जोजिला, बुर्जिल, रोहतांग, बनिहाल आदि प्रमुख दर्रे हैं। तो ये हो गया क्या? पंजाब हिमालय। अब बात करते हैं कुमाऊं हिमालय। तो यह सतलज नदी और काली नदी के बीच में स्थित है। ठीक है, इसका विस्तार सतलज नदी से लेकर काली नदी तक है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये वाला जो हिस्सा है यहाँ से सतलज नदी चालू होती है और यहाँ तक ये काली नदी। तो इस इन दोनों के बीच का जो ये वाला हिस्सा है इसको कहा जाता है क्या? कुमाऊं हिमालय। कुमाऊं हिमालय यहाँ की जो प्रमुख चोटियां हैं वो है बद्रीनाथ जिसकी ऊंचाई 7040 मीटर, केदारनाथ जिसकी ऊंचाई 6851 मीटर, त्रिशूल पर्वत श्रेणी जिसकी ऊंचाई 6707 मीटर, उसके अलावा माना सात हज़ार एक सौ अंठावन मीटर और गंगोत्री जहाँ से गंगा नदी का उद्गम होता है सत, नंदा देवी कुमाऊं हिमालय की सर्वोच्च चोटी है। नंदा देवी की ऊंचाई कितनी है? सात हज़ार पाँच सौ अंठावन मीटर। ये याद रखिएगा, पूछ लिया जाता है, ठीक है। और ये कुमाऊं हिमालय की सर्वोच्च चोटी है, सबसे ऊंची चोटी। गंगा एवं यमुना नदियों का उद्गम इसी हिमालय में है। गंगा नदी गंगोत्री, यमुना नदी यमुनोत्री, इन सबसे जो निकलती हैं उन वो सब किसमें स्थित है? कुमाऊं हिमालय में है। साथ ही कैलाश यात्रा के दौरान हम लोग देखते हैं जो कैलाश पर्वत है जहाँ भोलेनाथ रहते हैं माना जाता है, वो कहाँ स्थित है? अभी तिब्बत वाले हिस्से में स्थित है। तो वहाँ जाने के लिए भी जो दर्रे प्रयोग किए जाते हैं, जैसे माना दर्रा है, नीति दर्रा है, लिपुलेख दर्रा है, इन दर्रों के माध्यम से तिब्बत में प्रवेश किया जा सकता है जो आपके उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। तो माना और नीति दर्रा भी कहाँ है? कुमाऊं हिमालय में स्थित है। इसके साथ ही नैनीताल, भीमताल, सत्तोताल, इस प्रकार की जो झीलें हैं वो भी कुमाऊं हिमालय में स्थित हैं। अब बात करते हैं तीसरा, नेपाल हिमालय। नेपाल हिमालय का जो विस्तार है वो काली नदी से लेकर तीस्ता नदी के बीच में है, ठीक है। इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक? काली नदी से लेकर तीस्ता नदी के बीच में। ये वाला हिस्सा यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसको नेपाल हिमालय के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसमें देखिए आप ये वाला हिस्सा क्या है, नेपाल देश है। यह हिमालय का सबसे लंबा एवं सर्वाधिक ऊंचाई वाला प्रादेशिक विभाग है। विश्व की सर्वोच्च सर्वोच्च पर्वत चोटियां इसी श्रेणी में स्थित हैं। जो नेपाल हिमालय है इसी में विश्व की जो सबसे ऊंची चोटियां हैं, टॉप टेन आप बोल सकते हैं, टॉप टेन में आठ कम से कम ऊंची चोटियां कहाँ स्थित हैं? नेपाल हिमालय में स्थित हैं, जिसमें से माउंट एवरेस्ट है, कंचनजंगा है, मैकालू है, सॉरी मैकालू है, अन्नपूर्णा है, ये सब जो चोटियां हैं वो कहाँ स्थित हैं? नेपाल हिमालय के अंदर ही स्थित हैं। जो काठमांडू घाटी है वो यहाँ की प्रमुख घाटी है। नेपाल की जो घाटी है, नेपाल हिमालय की घाटी, वो कौन सी घाटी है? काठमांडू घाटी। इसको हम लोग भूटान हिमालय बोल सकते हैं यहाँ से यहाँ तक, सिक्किम हिमालय बोल सकते हैं ये वाला पोर्शन, और दार्जिलिंग हिमालय। तो अलग अलग भागों से इसको विभाजित किया जा सकता है। अब लास्ट है आपका असम हिमालय। असम हिमालय का विस्तार तीस्ता नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी, इन दोनों के बीच में है। ये तीस्ता नदी यहाँ से सिक्किम से और ब्रह्मपुत्र नदी ये दिबांग वाला जो क्षेत्र है, दिहांग दिबांग, वहां से प्रवेश करती है, जिसको दिहांग गार्ज भी बोला जाता है। असम हिमालय कहाँ से कहाँ तक? तीस्ता नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी के मध्य में इसका विस्तार है। इसकी जो प्रमुख चोटियां हैं वो है कूला, कांगड़ी, धुमलहरी, काबरू, पोंग, सांगना, पोहती और नामचा बारवा। नामचा बारवा याद रखिएगा, ये तिब्बत तिब्बत के वाले क्षेत्र में आता है। इस भाग की प्रमुख नदियां निवांग, दिहांग, लोहित और ब्रह्मपुत्र हैं। इस हिमालय की प्रमुख पहाड़ियां हैं नागा पहाड़ी, कोहिमा, मणिपुर, उत्तरी रेगमा, कद्दार, मिजो, जयंतिया, मिकिर, डाफला, मिरी, अबोर, मिसमी। तो बहुत सारी पहाड़ियाँ मिलेंगी। इसको हम लोग स्पेशली पूर्वोत्तर की जो पहाड़ी है, पूर्वांचल की पहाड़ी, उसमें हम लोग इसको अच्छे से देखेंगे। वो इसके दूसरे वीडियो लेक्चर में रहेगा पूर्वोत्तर की पहाड़ी।
यहाँ पर जिलेपला, बुमला, यांगयापा और तुंगा आदि प्रमुख दर्रे हैं। अब बात करें इनकी लंबाइयों की, तो जो हिम-, पंजाब हिमालय है उसकी लंबाई कितनी है? 560 किलोमीटर। जो कुमाऊं हिमालय है उसकी लंबाई है 320 किलोमीटर। जो नेपाल हिमालय है वह सबसे बड़ा है 800 किलोमीटर। और साथ ही असम हिमालय, इसका विस्तार कितना है? 720 किलोमीटर। तो इसमें हम लोगों ने क्या जाना, जो पंजाब हिमालय है वह सिंधु नदी से लेकर सतलज नदी के बीच विस्तार है इसका, जिसकी लंबाई कितनी है? 560 किलोमीटर है। कुमाऊं हिमालय का विस्तार सतलज नदी से लेकर काली नदी के बीच में है, जिसकी लंबाई कितनी है? 320 किलोमीटर। नेपाल हिमालय का विस्तार काली नदी से लेकर तीस्ता नदी के बीच है, जिसकी लंबाई है 800 किलोमीटर। और असम हिमालय, इसका विस्तार तीस्ता नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक स्थित है। ठीक है, तो यह कितना है? 720 किलोमीटर। यहाँ तक क्लियर है। और जो हिमालय की कुल लंबाई वह कितनी है, हम लोग इसको देख चुके हैं, ये 2400 किलोमीटर है टोटल। नंगा पर्वत से लेकर यहाँ वाले पोर्शन से लेकर कहाँ तक, नामचा बारवा तक, इसकी लंबाई कितनी है? 2400 किलोमीटर। अब बात करते हैं लंबाई के आधार पर विस्तार, अधिक से कम में मैं बात कर रहा हूँ, तो वही चीज़ हम लोगों ने देखा। सबसे पहला जो आता है वो कौन सा आता है, पहला कौन सा आता है? नेपाल हिमालय। नेपाल हिमालय की लंबाई कितनी है? 800 किलोमीटर। दूसरा आता है क्या? असम हिमालय, जिसकी लंबाई कितनी है? 720 किलोमीटर। तीसरा आता है पंजाब हिमालय, जिसकी लंबाई है 560 किलोमीटर। और चौथा है आपका कुमाऊं हिमालय, जिसकी लंबाई है 320 किलोमीटर। तो ये सीधा सीधा कभी जमाने के लिए भी दे सकता है लंबाई के आधार पर, तो वहाँ पे आपको ये फैक्ट याद रखना पड़ेगा। तो आपको देखिए पेपर हॉल में ये सब चीज़ें एकदम याद नहीं आती, लेकिन आप मोटा मोटा याद रख सकते हैं कि नेपाल के बाद असम वाला था, असम के बाद पंजाब वाला था, और सबसे छोटा तो सबसे बड़ा याद रख लीजिए नेपाल हिमालय, सबसे छोटा क्या है? कुमाऊं हिमालय। ठीक है, इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं। अब बात करते हैं भूगर्भिक संरचना की दृष्टि से हिमालय का वर्गीकरण। तो भूगर्भिक संरचना की दृष्टि से हिमालय को बेसिकली तीन भागों में बांटा गया है, ट्रांस हिमालय, मुख्य हिमालय और पूर्वांचल की पहाड़ी। ट्रांस हिमालय को फिर से हम लोग अगर बांटें तो ट्रांस हिमालय को तीन भाग में बांट सकते हैं, काराकोरम श्रेणी, लद्दाख श्रेणी और जास्कर श्रेणी। इन सब श्रेणियों के बारे में हम लोग अभी इनको कहाँ स्थापित है इन सब का अध्ययन करेंगे, लेकिन इन सब श्रेणियों के जो अंदर के डिटेल हैं उसके लिए मैं हिमालय का पार्ट टू उसमें हम लोग इन सब के बारे में अध्ययन करेंगे। काराकोरम श्रेणी कौन सी है, इसमें कौन कौन सी श्रेणियां स्थित हैं, इसकी सबसे ऊंची चोटी क्या है, लद्दाख श्रेणी क्या है, इन सब के बारे में, इनकी विशेषताओं के बारे में अध्ययन करेंगे। उसके लिए हम लोग दूसरा पार्ट बनाएंगे हिमालय पर्वत श्रेणी का ही, हिमालय पार्ट टू। एक वीडियो में बनाएंगे तो बहुत लेंदी हो जाएगा। ठीक है, अब बात करें अगर मुख्य हिमालय का, तो मुख्य हिमालय में भी बेसिकली तीन पर्वत श्रेणियां हैं। बृहद हिमालय जिसको ग्रेट हिमालय बोला जाता है, दूसरा है मध्य हिमालय या लघु हिमालय, और तीसरा आता है आपका शिवालिक हिमालय। ठीक है, या पाद हिमालय भी जिसको बोला जाता है।
और जो अगला है वो क्या है आपका पूर्वांचल की पहाड़ी। तो जो पूर्वांचल की पहाड़ी है इसके लिए सेकंड वाले पार्ट में हम लोग देख लेंगे पूर्वांचल की पहाड़ी को, छोटा टॉपिक बनेगा उसी में कवर हो जाएगा ये, ठीक है। कौन कौन सी पहाड़ी हैं, जैसे गारो, खासी, जयंतियाँ, आपका अबोर, मिसमी, डाफला, मिरी, पटकोई, बूम, इस टाइप से जितनी भी पहाड़ियाँ हैं, नागा पहाड़ी है, मड़ी पहाड़ी है, मिजो पहाड़ी है, त्रिपुरा पहाड़ी है, तो इन सब पहाड़ियों के बारे में देखेंगे कौन सी पहाड़ी कहाँ कहाँ स्थित है। अब बात करते हैं सबसे पहला जो है आपका ट्रांस हिमालय वाला। ट्रांस हिमालय में कौन कौन सी पहाड़ी आती है? सबसे पहला आता है क्या, काराकोरम श्रेणी, दूसरा आता है लद्दाख श्रेणी और तीसरा जास्कर श्रेणी। तो याद रखिएगा जो ट्रांस हिमालय है, ट्रांस हिमालय में कितनी श्रेणियां आ गई? तीन श्रेणियां। कौन कौन सी? काराकोरम श्रेणी, लद्दाख श्रेणी और जास्कर श्रेणी। अब बात करते हैं इसके बाद जो दूसरा प्रकार है वो क्या है आपका बृहद हिमालय, जो मुख्य हिमालय का हिस्सा है। मुख्य हिमालय में कौन कौन से आते हैं, इसमें हम लोग देखे थे ट्रांस हिमालय में तीन देखे थे, कौन कौन सा? काराकोरम, लद्दाख और जास्कर। मुख्य हिमालय में भी तीन देखे थे, जो मेन हिमालय था उसमें कितना था? तीन। कौन कौन सा? सबसे पहला आता है आपका बृहद हिमालय, दूसरा मध्य हिमालय और तीसरा शिवालिक हिमालय। तो बृहद हिमालय ये वाला हिस्सा हो गया। अब उसके बाद अगला आता है क्या, बृहद हिमालय के बाद आता है क्या, मध्य हिमालय। तो मध्य हिमालय को भी दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला होता है आपका पीर पंजाल श्रेणी और दूसरा धौलाधार श्रेणी। तो ये दोनों जो पीर पंजाल श्रेणी है और धौलाधार श्रेणी है, ये दोनों श्रेणियां मध्य हिमालय, जिसको हम लोग या लघु हिमालय भी बोलते हैं, इसका ही हिस्सा है मध्य हिमालय या लघु हिमालय का। कौन सी? पीर पंजाल श्रेणी और धौलाधार श्रेणी। और जो लास्ट आता है जिसको पाद हिमालय बोलते हैं या शिवालिक हिमालय, तो शिवालिक श्रेणी। उसके अलावा जो पूर्वांचल की पहाड़ी आती है वो इस हिस्से में फैले हुए होगी, तो उसको हम लोग सेकंड वाले लेक्चर में इन सब के बारे में ब्रीफली हम लोग देखेंगे कि काराकोरम श्रेणी की सर्वोच्च चोटी क्या है, लद्दाख श्रेणी की सर्वोच्च चोटी क्या है, काराकोरम श्रेणी में कौन से दर्रे हैं, कौन से ग्लेशियर्स हैं, इन सब के बारे में दूसरे वाले वीडियो लेक्चर में अच्छे से समझेंगे।